हेलो दोस्तों, world of the vocab one word substitution और ट्रबलसम वर्ड्स की दुनिया में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों, सबसे पहले हमने पिछले सेशन के अंदर क्या क्या पढ़ा उसको एक बार रिकैपिचुलेट करने का प्रयास करते हैं, उसके पश्चात हम क्या है आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। पिछले सेशन के अंदर हमने पढ़ा था एकॉस्टिक। एकॉस्टिक का अर्थ होता है साइंस ऑफ साउंड, यानी जो साउंड है, जो ध्वनि है, ध्वनि विज्ञान के बारे में हम अगर जानकारी प्राप्त करते हैं, उसके बारे में स्टडी करते हैं तो उसे हम एकॉस्टिक्स बोलते हैं। ठीक है। एरोलॉजी, एरोलॉजी का अर्थ होता है स्टडी ऑफ एटमॉस्फेयर। अगर हम पूरे वातावरण के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, एटमॉस्फेयर के बारे में अगर कोई स्टडी करते हैं, उसके बारे में जानते हैं तो उसे हम एरोलॉजी बोलते हैं। एंजियोलॉजी का अर्थ होता है study of blood flow and lymphatic system, यानी जो हमारा रक्त का प्रवाह किस प्रकार से होता है, हम लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में अगर कोई अध्ययन करें, स्टडी करें तो उसे हम एंजियोलॉजी बोलते हैं। ठीक है। एपियोलॉजी का अर्थ होता है स्टडी ऑफ बीज, यानी जो मधुमक्खियां होती है, मधुमक्खियों के बारे में स्टडी करना, उसके बारे में अध्ययन करना एपियोलॉजी कहलाता है। आर्कनोलॉजी का अर्थ होता है स्टडी ऑफ स्पाइडर्स, जो मकड़ियां होती है उनके बारे में अगर कोई हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, आर्कनोलॉजी। ठीक है। The tall chimney of a factory और ए शिप, उसे हम बोलते हैं स्मोक स्टैक, यानी जो फैक्ट्री या फिर क्या कोई शिप है, जहाज है, उसके ऊपर जो धुआं निकलने की जो चिमनी होती है, उस चिमनी को हम क्या बोलते हैं, स्मोक स्टैक बोलते हैं। A comfortable covering and filling for a sheet, उसे हम बोलते हैं यूफोल्स्ट्री, यानी एक ऐसी शीट जिसके अंदर क्या है, जो सीट के अंदर जो रुई वगैरह आदि भरी जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, यूफोल्स्ट्री बोलते हैं। जो क्या है, जिससे हमें कंफर्टेबल फीलिंग आती है, आराम की क्या है फीलिंग आती है, भावना आती है, उसे हम क्या बोलते हैं, यूफोल्स्ट्री बोलते हैं। One who does not save for the future, उसे हम इम्प्रोविडेंट बोलते हैं। एक ऐसा पर्सन जो फ्यूचर यानी भविष्य का ध्यान नहीं रखता है, फ्यूचर के लिए सेविंग नहीं करता है, उसे हम इम्प्रोविडेंट या फिर लापरवाह व्यक्ति बोलते हैं। Humorous short poem with five lines, एक शॉर्ट पोइम होती है जो आशीष हास्यास्पद हंसने लायक ह्यूमरस होती है, उसे हम लिमरिक बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ आज के सेशन के क्या है, पिछले सेशन में हमने जो पढ़ा है वापस आपको याद आ गया होगा। चलिए दोस्तों, आज की सेशन की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे सिनोनिम्स। आज के सिनोनिम्स क्या क्या है, हेट्रोजीनस। हेट्रोजीनस का अर्थ बता दें आपको, हेट्रोजीनस का अर्थ होता है विजातीय, एक ही जाति के नहीं हो, जो भिन्न भिन्न होती हो, जो चीजें सिमिलर नहीं हो, डिफरेंट होती है, उसे हम हेट्रोजीनस बोलते हैं। एक हेट्रोजीनस मिक्सचर होता है, जैसे कि जैसे कि रेत का ले लिया, शक्कर का ले लिया, या किसी भी दो चीजें जो अलग अलग है, एक एक प्रकार की नहीं है, उनका अगर हम मिक्सचर कर दें तो वो कैसा कैसा मिक्सचर होगा, हेट्रोजीनस हो। जो सिमिलर नहीं हो, डिसिमिलर हो, जो अनलाइक हो, एक जैसे नहीं हो, जो डिफरेंट हो, उसे हम क्या बोलते हैं, हेट्रोजीनस बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, जो सिमिलर नहीं हो, एक जैसे नहीं हो, या फिर डिफरेंट हो, उसे हम क्या बोलते हैं, हिट्रोजीनस बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ हिट्रोजीनस का जो मीनिंग है अच्छे से आपको समझ आया होगा। डिराइड का अर्थ होता है जो किसी की हम मजाक उड़ाते हैं, हास्यास्पद कोई चीज होती है उसे हम क्या बोलते हैं, डिराइड। अगर हम किसी को दूसरों की मजाक उड़ा रहे हैं, दूसरों की मॉकरी कर रहे हैं, रिडिक्यूलस चीजें जो क्या है दूसरों को, दूसरों की जिससे मजाक उड़ती हो और हंसी आती हो, उसे हम डिराइड बोलते हैं। रिडिक्यूल का अर्थ होता है हास्यास्पद, मॉक और टॉन्ट। टॉन्ट उसे बोलते हैं जो क्या है मजाक के वे में किसी दूसरों को लिए बोली जाती है, उसे हम टॉन्ट कहते हैं। जैसे एक टॉन्ट मत कसो, मतलब जो चीज़ रियल नहीं होती है और जो हम मजाक के लिए बता बताते हैं, उसको ऊपर चढ़ाने के लिए जो बातें करते हैं उसे हम टॉन्ट बोलते हैं। दोस्तों आपको बता दें मॉक, मॉक, मॉक के तीन अर्थ हो सकते हैं। क्या है, एक वर्ब के रूप में, एडजेक्टिव के रूप में और नाउन के रूप में। ठीक है दोस्तों, जब वर्ब के रूप में मॉक का क्या हो मीनिंग अगर हम निकालें तो वर्ब के रूप में होगा क्या है, हम इसको क्या कर रहे हैं, आ, किसी की मजाक उड़ाना या फिर क्या करना, डिराइड हम बोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, डिराइड इसका अर्थ कब होगा, जब मॉक को हम वर्ब के रूप में यूज करें। अगर हम एडजेक्टिव के रूप में मॉक का यूज करें तो इसका अर्थ होता है नॉट जेन्यून, जो रियल नहीं होता है उसे हम क्या बोलते हैं, मॉक बोलते हैं। अगर ये एडजेक्टिव के रूप में, और अगर ये क्या किसके रूप में हुआ, नाउन के रूप में हुआ, तो इसका अर्थ क्या होता है, जो हमारे परीक्षा से पहले हमें जो सवाल पूछे जाते हैं उसकी तैयारी के लिए जो मॉक पेपर होता है उसे हम क्या बोलते हैं, मॉक बोलते हैं। यानी ये उम्मीद करता हूँ ये नाउन के रूप में हो, एडजेक्टिव के रूप में हो, वर्ब के रूप में हो, तो इन तीनों के अर्थ क्या है, बदल जाते हैं तीनों के रूप में। तो यहाँ पे ये मॉक इसका सिनोनिम्स कब दिया गया है, जब ये वर्ब के रूप में हो। उम्मीद करता हूँ डिराइड का, डेराइड का अर्थ आप अच्छे से समझ पाए होंगे, दूसरों की मजाक उड़ाना डेराइड कहलाता है। इंट्रांसिजेंट, इंट्रांसिजेंट अगर कोई पर्सन है, एन इंट्रांसिजेंट पर्सन, यानी एक ऐसा व्यक्ति, एक अगर उस व्यक्ति के नेचर में है कि वो एक बार डिसीजन ले लेता है वापस बदलता नहीं है, जो जिसको जो वो क्या है कॉम्प्रो नहीं करता है, कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है वापस, उसे मनाना बहुत ही मुश्किल होता है, वो मानता नहीं है, उस प्रकार के व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं, इंट्रांसिजेंट कहते हैं। जो अनकॉम्प्रोमाइजिंग हो, इनफ्लेक्सिबल हो, जो फ्लेक्सिबल नहीं हो। एक फ्लेक्सिबल कौन सा व्यक्ति होता है, जो हम बोलते हैं हमारी भावनाओं को समझता है, हम जो बोलते हैं उस हिसाब से चल जा चल जाता है, उसे हम फ्लेक्सिबल बोलते हैं। अगर किसी व्यक्ति का नेचर इनफ्लेक्सिबल है, इसका मतलब उसका नेचर क्या है, इंट्रांसिजेंट है। और इंट्रांसिजेंट मतलब अनकॉम्प्रोमाइजिंग, अनकॉम्प्रोमाइजिंग मतलब कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ हिट्रोजीनस, डिराइड और इंट्रांसिजेंट तीनों का अर्थ अच्छे से आपको समझ आया होगा। रेबल, रेबल का अर्थ होता है बहुत ही अधिक मात्रा के अंदर लोग हैं, लोग इकट्ठे हो जाए, भीड़ हो जाए लोगों की, एक्यूमुलेशन ऑफ मैनी पीपल, उसे हम क्या बोलते हैं, रेबल बोलते हैं। जो क्राउड होती है उसे हम रेबल बोलते हैं, या फिर थ्रोंग। थ्रोंग का अर्थ भी क्या होता है, रेबल होता है। एक थ्रोंग जो थ्रोंग जो जो राजा होता है, किंग होता है, उसके ऊपर पहनने वाला जो मुकुट होता है उसे भी हम थ्रोंग कहते हैं। लेकिन आम भाषा के अंदर हम क्या बोल सकते हैं, रेबल, जो बहुत सारी भीड़ होती है, क्राउड होती है, उसे रेबल बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, इनकलकेट का अर्थ होता है कोई चीजें हम किसी दूसरे व्यक्ति को समझाते हैं, उसके अंदर क्या है, उसको शिक्षा देते हैं किसी चीज के बारे में, उसे हम इनकलकेट बोलते हैं। जैसे कि कोई बच्चा है, बच्चे को हम उसे उसके सेंस ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी या किसी भी चीज उस व्यक्ति को समझाते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे जो शिक्षा देने की प्रक्रिया जो होती है उसे हम इनकलकेट बोलते हैं। इंस्टील का अर्थ भी यही होता है, शिक्षा देना, चीजों चीजों को अंदर से क्या है जनरेट करना क्या कहलाता है, इंस्टील कहलाता है। एनफोर्स का अर्थ भी यही होता है, जैसे एनफोर्स अगर किसी को हम यातायात नियम है उनको बता रहे हैं तो उसके अंदर क्या है, एनफोर्स लेके आ रहे हैं, उनको चीजें सिखा रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं। उम्मीद करता हूँ इनकलकेट का अर्थ भी आप अच्छे से समझ पाए होंगे। ग्लिस्टन का अर्थ होता है जो शाइनिंग हो, जो चमकता है कोई चीज, उस वो क्या, इसका मतलब वो क्या कर रही है, ग्लिस्टनिंग कर रही है, चमकना, बीम या ग्लो क्या कहलाता है, ग्लिस्टन कहलाता है, यानी चमकना, जो शाइनिंग जो होती है उसे हम ग्लिस्टन बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ हेट्रोजीनस, डिराइड, इंट्रांसिजेंट, रेबल, इनकलकेट और ग्लिस्टन सभी के अर्थों को अच्छे से आप समझ पाए होंगे। इसी आशा और सद्भावना के साथ हम आज की सेशन की जो इंपॉर्टेंट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है उनको हम सीखने का क्या करते हैं, प्रयास करते हैं। One who acts only to make official the decision already made by another, उसे हम रबर स्टैम्प बोलते हैं। अगर ये व्यक्ति के लिए प्रयोग हो, मतलब कोई डिसीजन ले ले दूसरा, दूसरा कोई डिसीजन लेते हैं लेकिन ऑफिशियली कोई दूसरा और क्या करता है, अनाउंसमेंट करता है, उसे हम रबर स्टैम्प बोलते हैं। रबर स्टैम्प एक्चुअली में वो होता है कि ये जो शील होती है आपको पता है, यहाँ पे जो भी क्या है, यहाँ पे Digital Tyari है जो भी है, ठीक है, वो जो शील लगाने वाली होती है कहीं पे, जो फाइनल जो होता है ऑफिशियल किसी का अलाउंस होता है, अलाउड किसी चीज को की जाती है, उसे हम रबर स्टैम्प के द्वारा हम करते हैं। इसलिए इस, इसके लिए व्यक्ति के लिए भी हम यूज कर सकते हैं। A person with a highly developed sense of beauty, एक ऐसा व्यक्ति जिसको सौंदर्यता के बारे में क्या हो, सौंदर्य के बारे में, ब्यूटी के बारे में पूरा पता हो, वो क्या है, सौंदर्य का मत अवलंबी हो जो व्यक्ति, उसे हम एस्थीट या एस्थेट बोलते हैं, एस्थीट बोलते हैं, ठीक है। एस्थेटिक आपने वर्ड सुना होगा, क्या है, सौंदर्य ज्ञाता होता है जो। A long soft seat और bed on a base without back और आर्म्स, उसे हम दीवान बोलते हैं। दीवान का अर्थ यह होता है दोस्तों, अगर कोई शीट है उसके क्या हो, ये ये वाली, ये जब ये नॉर्मली जो बेड होता है दोस्तों आपको बता दें ये होता है, और उधर भी क्या होता है, एक ऐसा होता है, इधर भी ऐसा होता है, यानी जो हमारा जो पीछे का जो भाग होता है वो भी रखने के लिए हमारे पास कि, किसी बैश होता है, लेकिन जो दीवान होता है वो एकदम नॉर्मल होता है, इसके आसपास ये नहीं बने होते हैं, ठीक है दोस्तों, ये इधर भी नहीं होता है। ये दीवान, दीवान कुछ इस प्रकार का होता है जो कंफर्टेबल होता है, अच्छा होता है, लेकिन पीछे रखने के लिए, पीठ रखने के लिए उसके लिए जगह नहीं होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, दीवान बोलते हैं। Any of the many flat sides of a cut jewel, उसे हम फैसिट बोलते हैं। फैसिट का अर्थ होता है, जो आपने ये बनाया होगा, इसकी जो ये जो चीज है, या फिर हम ऐसे बना सकते हैं, इसके अंदर क्या होते हैं, अलग अलग क्या होते हैं, फलक होते हैं। उनके प्रत्येक फलक को हम क्या बोलते हैं, फैसिट बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, जेवल का अर्थ होता है कोई अगर हीरा है, हीरे के अंदर जो प्रत्येक काटे हुए भाग होते हैं, फलक होते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, फैसिट बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, आज के सेशन के अंदर हमने क्या क्या पढ़ा उसको एक बार फटाफट हम रिकैपिचुलेट करने का प्रयास करते हैं। हिट्रोजीनस, हिट्रोजीनस का अर्थ होता है जो सिमिलर नहीं हो, जो भिन्न हो, जो विजातीय हो, उसे हम क्या बोलते हैं, हेट्रोजीनस। इसके सिनोनिम्स डिसिमिलर, अनलाइक, डिफरेंट हमने पढ़े थे। ठीक है, डराइड का अर्थ होता है हास्यास्पद, किसी दूसरों की मजाक उड़ाना, हास्यास्पद करना, ह्यूमरस या फिर रिडिकुलस चीजें करना क्या कहलाता है, मॉक या फिर टॉन्ट, रिडिकुलस, डेराइड कहलाता है। रेबल का अर्थ होता है बहुत सारे भीड़, क्राउड या फिर थ्रॉन्ग। ठीक है दोस्तों, इनकलकेट का अर्थ होता है किसी चीज को इंस्टिल करना, शिक्षा देना, एनफोर्स, एनफोर्स करना या फिर जनरेट करना। ठीक है दोस्तों, ग्लिस्टन का अर्थ होता है शाइन, बीम या फिर ग्लो, किसी के अंदर जो चमकता है वो ग्लिस्टनिंग करता है। A person with highly developed sense of beauty, एक ऐसा व्यक्ति जिसको सौंदर्यता के बारे में पूरा पता हो उसे हम एस्थीट बोलते हैं। ए लॉन्ग शॉर्ट सीट, एक ऐसा बेड जिसके क्या है, जो बैग के रखने के लिए कोई जगह नहीं होती है, नॉर्मली इस प्रकार का जो बना होता है उसे हम दीवान बोलते हैं। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी। कल हम फिर मिलेंगे नए नए क्या है सिनोनिम्स के साथ, नए नए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के साथ। फिर हम क्या है जो हमने सेशन में जो पढ़ेंगे वो भी हम देखेंगे, पिछले सेशन के अंदर क्या पढ़ा वो भी हम देखेंगे। उम्मीद करता हूँ हमारा ये जो प्रयास है आपको पसंद आया होगा। इसी आशा और सद्भावना के साथ मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह भाटी और संपूर्ण Digital Tyari परिवार। Thank you very much. जय हिंद, वंदे मातरम।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.